ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि D naam के जातक एवं E naam के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो D naam के जातक एवं E naam के जातक के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि D naam के जातक एवं E naam के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध कैसा होगा। दोस्तों, इस नाम के दोनों जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा खूबसूरत एवं मधुर होगा। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक हमेशा अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे के ऊपर भरोसा बहुत ज़्यादा करते हैं एवं हमेशा अपने दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे को भावनात्मक सहारा एवं ताकत बहुत ज़्यादा प्रदान करते हैं। लेकिन मित्रों, E naam के जातक बहुत ज़्यादा जिद्दी एवं हठीले होते हैं एवं इस कारण से इन दोनों के दाम्पत्य जीवन में इनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन मित्रों, इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा शांत एवं बहुत ज़्यादा गंभीर होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक अपने जीवन में परिवर्तन करना, अपने जीवन में बदलाव करना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि इस नाम के लोगों को स्थिर होना, स्थिर रहना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। मित्रों, इस नाम के जातक परिवार, प्यार, पैसा।
एवं बेहतर तरीके से बनाए गए घरों की सराहना बहुत ज़्यादा करते हैं एवं इन चीज़ों का आनंद बहुत ज़्यादा लेते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक अपने दाम्पत्य जीवन में बहुत ज़्यादा स्थिर एवं बहुत ज़्यादा सहज होते हैं। लेकिन यदि D naam के लोगों की बात करें तो इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा चंचल एवं अप्रत्याशित होते हैं। मित्रों, इस नाम के ज़्यादातर जातक बहुत अच्छे एवं परवाह करने वाले होते हैं। मित्रों, इस नाम के लोगों को यदि गुस्सा दिलाया जाए तो इनके गुस्से को शांत करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा शांत होते हैं। लेकिन यदि इन्हें गुस्सा आता है तो इनका गुस्सा रौद्र रूप ले लेता है। दोस्तों, इस नाम के लोगों का मन बहुत ज़्यादा नरम होता है एवं इस नाम के जातक बाहर से बहुत ज़्यादा कठोर होते हैं। मित्रों, D naam के जातक एवं E Naam के जातक इस नाम के लोगों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हर हर महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।